दोस्तों, आज हम आपको कुछ ऐसे टिप्स बताएंगे जो आपकी गाड़ी का mileage बढ़ाएगा और हल्की चलने में मदद करेगा, जिससे आपकी आमदनी में बढ़ोतरी होगी। पहले नंबर पर बात करेंगे एक्सेलरेटर का सही प्रयोग। जब आप गाड़ी चलाना शुरू करेंगे तो एक्सेलरेटर को कम से कम रखें, यानी एक नंबर गियर से लेकर चार नंबर गियर तक जाने में एक्सेलरेटर को एकदम स्मूथ रखें, क्योंकि गियर नंबर एक से लेकर चार तक जाने में आप एक्सेलरेटर ज़्यादा रखेंगे तो आपकी गाड़ी तो जल्दी स्पीड पकड़ लेगी, लेकिन आपकी गाड़ी तीस प्रतिशत तक ज़्यादा तेल खाएगी, जिससे आपकी गाड़ी का mileage कम हो जाएगा। दूसरे नंबर पर आप कितनी स्पीड से गाड़ी चलाते हैं। जब आप अपनी गाड़ी की स्पीड टॉप गियर में भी ज़रूरत से ज़्यादा रखकर चलाते हैं तो आपकी गाड़ी का mileage डाउन होगा। जैसे जब आप खाली जगहों पर चलाएं तो आपकी स्पीड टॉप गियर में पचास के अंदर रखें और भीड़ भाड़ वाले इलाके में तीस से पैंतीस तक रखें, जिससे आपकी गाड़ी का mileage अच्छा रहेगा। तीसरे नंबर पर आप फ्यूल बर्बाद ना करें। आप अपनी गाड़ी को कहीं भी स्टार्ट करके ज़्यादा देर तक ना रखें,
क्योंकि दिन भर का आंकड़ा इकट्ठा करेंगे तो आपको पता चलेगा कि दिन भर का मिलाकर एक घंटा गाड़ी स्टार्टिंग में रहा। तो दोस्तों जान लीजिए कि इतने में आपका ढेर सारा तेल बेकार चला गया। चौथे नंबर पर बात करेंगे रेगुलर सर्विसिंग की। तो दोस्तों आप अपनी गाड़ी की रेगुलर सर्विसिंग और पूरी गाड़ी की धुलाई कराते रहें, क्योंकि अगर इंजन की सर्विसिंग टाइम पर कराते रहेंगे तो आपके गाड़ी का इंजन ऑयल और सभी फिल्टर्स हमेशा नए रहेंगे और साथ ही साथ एयर फिल्टर भी हमेशा सफाई कराते रहें, जिससे गाड़ी चलाने में एकदम हल्की लगेगी। जैसा कि हमने गाड़ी की धुलाई और सफाई की बात की, तो दोस्तों गाड़ी को आप हमेशा टायर से लेकर इंजन तक और गाड़ी के निचले हिस्से जो मिट्टी जम जाते हैं उन्हें हमेशा साफ रखेंगे तो गाड़ी में एक्स्ट्रा मिट्टी के वजन नहीं रहेंगे, जिससे गाड़ी हल्की रहेगी। दोस्तों यहाँ एक बात और कि जब भी आप अपनी गाड़ी की इंजन सर्विसिंग कराएं तो अपनी पूरी गाड़ी की पहले धुलाई करा लें, जिससे गाड़ी हल्की हो जाएगी और एकदम हल्की चलेगी, जिससे आपका mileage बढ़ जाएगा। पांचवें नंबर पर बात करेंगे टूल बॉक्स की। तो दोस्तों अपनी गाड़ी की टूल बॉक्स के अंदर बेवजह भारी सामान ना रखें, क्योंकि अगर गाड़ी का वज़न बढ़ेगा तो इसका mileage कम से कम पंद्रह प्रतिशत तक कम होगा और आपका वज़न कम रहेगा तो आपकी गाड़ी का mileage बढ़ेगा। छठे नंबर पर बात करेंगे गाड़ी के इंजन के कंडीशन की। तो दोस्तों जब आप अपनी गाड़ी चलाएं या इंजन का बोनट खोलें तो गाड़ी को स्टार्ट करके इसके इंजन की आवाज़ को ध्यान से सुनें कि इंजन से कहीं एक्स्ट्रा आवाज़ नहीं ना निकल रहा है, क्योंकि अगर आवाज़ नॉर्मल से ज़्यादा आएगा तो आपकी गाड़ी का mileage ज़रूरत से ज़्यादा कम होगा। क्योंकि अगर गाड़ी से महक वाला धुआं निकलेगा तो इंजन ऑयल की खपत ज़्यादा होगी। हो सकता है कि इंजन के रिंग और पिस्टन चेंज करने पड़ेंगे। तो दोस्तों, ये हैं कुछ टिप्स जो आपकी गाड़ी के mileage बढ़ाने में मदद कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा video अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये video देखने के लिए सभी दोस्तों को तहे दिल से शुक्रिया।